हर दिन, हर सेकंड एक लाख से ज्यादा वेब सर्च का अचूक जवाब देने वाले गूगल का 20 साल का वर्चस्व क्या खतरे में है? दरअसल यह सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि CHATGPT जैसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैटबॉट इंटरनेट के इतिहास का सबसे तेजी से बढ़ने वाला कंज्यूमर ऐप बन गया है। दो महीने में इसके रिकॉर्ड 10 करोड़ से ज्यादा सब्सक्राइबर बन गए हैं। इसके जवाब में गूगल ने अपना एआई बार्ड आनन फानन में टेस्टिंग के लिए लॉन्च तो कर दिया, लेकिन उसकी एक तकनीकी खामी सामने आते ही कंपनी के शेयर 8 परसेंट तक लुढ़क गए और 100 अरब डॉलर का नुकसान हो गया। इधर माइक्रोसॉफ्ट ने अपने सर्च इंजन बिंग में CHATGPT बनाने वाली कंपनी ओपन आई के साथ 10 बिलियन डॉलर यानी करीब बयासी हजार पाँच सौ पचास करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की है। इंटरनेट की दुनिया में दो दशक तक अपना अधिकार जमाने वाले गूगल को अब एक साथ दो चुनौतियां मिल रही हैं। पहला, इस नए एआई चैटबॉट का मुकाबला कैसे करें और दूसरा, विज्ञापन से होने वाली कमाई को घटने से कैसे रोकें। तीन फैक्टर जिनकी वजह से सर्च इंजन गूगल का एकाधिकार पहली बार ऐसे संकट में है। पहला, जवाब पिरोना। CHATGPT एक वाक्य में अगले शब्द की भविष्यवाणी करते हुए काम करता है। भाषा मॉडल के आधार पर वह इंटरनेट में मौजूद लाखों ग्रंथों का विश्लेषण करता है। बजाय लिंक देने के हर शैली में सीधा उत्तर दे सकता है। अगर आप चाहें तो कविता, कहानी या नाटक के रूप में भी जवाब हासिल कर सकते हैं। दूसरा, टेक्स्ट से डिजाइन। इसका डेल ई टूल इतना उन्नत है कि ये टेक्स्ट से संगीत की रचना कर सकता है, ग्राफिक्स और पेंटिंग भी बनाकर दे सकता है। इसमें आप थ्री डी इमेज भी आसानी से रच सकते हैं। नई क्लाउड रचना से आप अपने पसंदीदा कवि की रचनाओं को सुरबद्ध और अपनी भाषा में लिपिबद्ध कर सकते हैं। तीसरा, खोज का तरीका बदला। CHATGPT फीडेड डेटा के अनुसार यूजर के सवालों का जवाब देता है। यह तमाम सर्च के परिणामों का विश्लेषण करता है और फिर वांछित जानकारी के रूप में रिजल्ट देता है। CHATGPT से आप अपने मॉड्यूल को फाइन ट्यून कर कमाई का जरिया भी पैदा कर सकते हैं। गूगल के बार की अधिक जानकारी नहीं मिली है। इस पूरे मुद्दे पर गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई का रिएक्शन आया है। गूगल ने एआई बार्ड की टेस्टिंग की ओर एंथ्रोपिक में 3302 करोड़ रुपए का निवेश किया है। सीईओ सुंदर पिचाई का कहना है कि हमारा AI language for dialogue application model latest data पर आधारित है, फीडेड नहीं है। CHATGPT 2021 तक के डाटा पर आधारित है। हमारी मुट्ठी अभी बंद है। तो क्या सचमुच गूगल की बादशाहत को खतरा है? क्या CHATGPT गूगल को टक्कर दे पाएगा? क्या वो कर पाएगा गूगल की बादशाहत को समाप्त? देखना होगा।